प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आपके वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको दबा दीजिए और घंटे का बटन प्रेस कीजिए। नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिक cars जो कि 2020 में भारत में लॉन्च होने जा रही है। भारत में अब जल्दी ही इलेक्ट्रिक कारों की लाइन लगने वाली है। हालांकि अभी बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक कारें मार्केट में मौजूद नहीं है, लेकिन जल्दी ही भारत में कई नई इलेक्ट्रिक कारें लॉन्च होने जा रही है। प्रदूषण से बचने के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियां ही सबसे बेहतर उपाय है, लेकिन अभी भारत इसके लिए पूरी तरह से भी तैयार नहीं हुआ है। वही एक्सपर्ट मानते हैं कि जैसे जैसे ई वाहनों का आगमन होगा, सरकार की तरफ से सपोर्ट मिलेगा तो यह मार्केट आगे बढ़ेगा। आइए जानते हैं कौन-कौन से इलेक्ट्रिक कारें जो जल्दी ही भारत में लॉन्च होने वाली है। उसमें सर्वप्रथम हुंडई कोना है। हुंडई कोना का रेंज 480 किलोमीटर फुल चार्ज पर यह गाड़ी दौड़ेगी। इस गाड़ी की संभावित कीमत 25 लाख रुपए तक होगी। इसका लॉन्चिंग ईयर 2020 में ये गाड़ी लॉन्च होगी। रेनॉल्ट जोई रेनॉल्ट जोई इसका रेंज 400 किलोमीटर फुल चार्ज पर यह गाड़ी दौड़ेगी। इसकी संभावित कीमत सात से आठ रुपए तक होगी। उसका लॉन्चिंग ईयर 2019 होगा। टाटा अल्ट्रॉज ये टाटा की इलेक्ट्रिक कार है। इस गाड़ी की रेंज 300 किलोमीटर फुल चार्ज पर यह गाड़ी दौड़ेगी। इसकी संभावित कीमत आठ से नौ लाख रुपए तक होगी और ये गाड़ी 2020 में भारत में लॉन्च होगी। मारुति सुजुकी वैगनार ये गाड़ी की रेंज 200 किलोमीटर फुल चार्ज पर यह गाड़ी दौड़ेगी। इसकी संभावित कीमत 10 लाख रुपए तक होगी और इसका लॉन्चिंग पीरियड 2020 में ये गाड़ी भारत में लॉन्च होगी। फॉर्ड एस्पायर इसकी रेंज 150 किलोमीटर फुल चार्ज पर यह गाड़ी दौड़ेगी। इसकी संभावित कीमत 15 लाख रुपए तक होगी। इसका लॉन्चिंग ईयर 2019 में यह गाड़ी लॉन्च होगी। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन दबाना मत भूलिएगा।